चतरपुर जिले के घ्वारा में ग्राम सोर्खी के सेक्डो ग्रामिडों ने विदुद कारले का घेराव इसलिए कर दिया क्यूंकि उनके शित्र में विजली की सप्लाई बंद है इस दोरान ग्रामिडों ने एक शिकायती आविदन भी दिया है जिसमें बताया है कि ग्राम सोर्खी में पिछले चार दिनों से विदुद सप्लाई बंद है और ग्रामिडों को परिसानी हो रही है इस सम्मन्द में विदुद मंडल के बाबू एंडी कुश्वाहा ने बताया कि ग्राम सोर्खी के 238 लोगों पर 4,27,000 रुपे का विल बकाया है इसलिए बिजली सप्लाई बंद की गई है उन्होंने कहा कि अगर लोग बसूली में सयोग करें और 75-35 रासी जमा करा दें तो सप्लाई चालू कर दी जाएगी हाला कि ग्रामिडों का कहना यह है कि जिन लोगों की विल बकाया है उन्ह पर कारवाई की चाए इसके लिए सभी की विजली बंद करना गलत है तो क्या आप बरेश्टर दिगारियों को अगट करा चुपे हैं तो साम वो आने लिए गुरा गाओं परेशान है कि इसलिए कि ना तो कोई हेट पंप है अब छतरपूर शहर के नंधे मुन्हे बच्चों को मिल गया है अपनी पसंद का स्कूल नगर के प्रतिश्ठित महराजा गुरुप एवं समाच से भी अर्विंद गोस्वामी की नई प्रस्तुती महराजा पब्लेक स्कूल प्ले गुरुप क्लास प्ले नर्शरी केजी बन केजी टू में प्रवेश की सुविधा हमारी सुविधाए जो सिर्फ बच्चों के मम्मी पापा को ही नहीं बलकि बच्चों को भी अपना बना लेंगी आदूनिक कक्छाएं, कैमरा युक्त विद्याले, फ्री इंटरनेट सुविधा, बच्चों के लिए पार्क, जीपियाज सहेत बाहन सुविधा, बच्चों को मरुरंजन हे तू खिलोने एकदम नई और भवे इमारत, हवादार कक्छाएं, सुन्दर, साज, सज्जा के साथ बच्चों के लिए एक किट्स जोन भी इतना ही नहीं, बच्चों को मदर कीचिंग का अनभव देने वाले कुशल, सिक्छक और सिक्चिकाएं तो देर किस बात की, अपने बच्चे के लिए इस वर्ष चुनिए एक भरुसे मन्द और सुरक्षे के लिए महराजा पबलिक स्कूर, प्ले गुरुप, नरसरी, केजी वन और केजी टू में प्रवेश प्रारंब हमारा पता है, महराजा गार्डन के पास नाराइनपुरा रोड, बस स्टेंड, छतरपुर